सर्वोच्च अदालत से कॉमेडियन मुनव्वर फारूकी को जमानत मिलने के बाद अब बचे हुए कॉमेडियन को भी उम्मीद है कि उन्हें जल्द जमानत मिल जाएगी। मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में कॉमेडी शो के पहले हिंदू संगठन द्वारा हंगामा करने के बाद सभी कॉमेडियन को पुलिस से गिरफ्तार करवा दिया गया था और कहा गया था कि मुनव्वर फारूकी सहित सभी कॉमेडियन ने हिंदू देवी देवताओं का अपमान किया है।
कॉमेडियन मुनव्वर फारूकी के साथ ही कॉमेडियन नलिन यादव, प्रखर श्रीवास्तव, सदाकत खान और एडविन एंथोनी अभी भी इंदौर की जेल में है और सभी को इंतजार है कि उन्हें जल्द ही जमानत मिले, वह जेल से छूटे। इन्हीं कॉमेडियन में से एक प्रखर व्यास की सुनवाई 12 फरवरी को होगी। उन्हें अधिवक्ता अजय बागड़ी ने बताया, जिस दिन मुनव्वर की जमानत हुई थी उसी दिन मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की इंदौर ब्रांच ने प्रखर की बेल एप्लीकेशन पर सुनवाई की थी, जिसमें इसी दौरान न्यायालय को इस बात से भी अवगत कराया गया था कि मुनव्वर को सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल गई है। न्यायालय में जमानत आवेदन की सुनवाई अगले हफ्ते बढ़ते हुए ऑर्डर प्रस्तुत करने का कहा गया है।
देखिए, संभावना प्रबल है कि मुनव्वर फारूकी की माननीय सर्वोच्च न्यायालय की ज़मानत प्रदान कर जाने के बाद बाकी सबकी ज़मानत हो जाएगी, क्योंकि मेरा मत ये है और मेरा मानना भी यही है और प्रोसिक्यूशन का केस भी यही है कि बाकी सबका मुकदमा, बाकी सबके खिलाफ जो एलिगेशंस हैं वो मुनव्वर फारूकी से कम सीरियस इन नेचर है। तो जैसे प्रियम की तो किशोर न्यायालय से ज़मानत हो गई क्योंकि जुवेनाइल जस्टिस में उसके खिलाफ मुकदमा रजिस्टर किया गया था और मुनव्वर के साथ खारिज हुई थी ज़मानत नलिन यादव की, तो उसकी संभावना बढ़ जाएगी कि फिर से ज़मानत अगर लगाए तो ज़मानत हो जाए। प्रखर व्यास के लिए मैं अपीयर हो रहा हूँ, प्रखर व्यास का केस भी मुनव्वर फारूकी से बेहतर है, तो संभावना ये है कि बाकी सब एक्यूज्ड को भी ज़मानत माननीय उच्च न्यायालय द्वारा प्रदान की जाएगी। ये पिछले हफ्ते की हेयरिंग थी तो लिस्टिंग इस हफ्ते में हो जानी चाहिए। हम मंगलवार में बैठे हैं तो बचे हुए तीन दिन में उम्मीद है कि लिस्टिंग हो जाएगी।